समय का मैनेजमेंट नहीं किया जाए तो समय यूँ पंख लगा के उड़ जाता है। सुबह से शाम हो जाती है और हम दिन भर लगे रहते हैं कामों में, तब भी कुछ ना कुछ छूट ही जाता है। तो आज के वीडियो का विषय बस टाइम मैनेजमेंट ही है। एक प्रश्न यह भी आया था कि आप गार्डनिंग भी करते हैं और घर के काम भी, तो वो कैसे मैनेज करते हैं। तो आज चलिए मैं बताती हूँ कि मैं कैसे मैनेज करती हूँ। देखिए, ये प्रश्न बहुत बड़ा है और इसे मैं एक दो तीन एपिसोड में आपसे कवर करूँगी, पर आज मैं मेन मेन मुद्दों पर बात करती हूँ। जैसे नंबर एक तो सबसे बड़ी बात ये कि हम सजा हुआ घर भी आपको दिखाते हैं, सजी हुई छत भी दिखाते हैं और कुकिंग भी कर रहे हैं, बहुत सारे काम कर रहे हैं एक साथ। तो मैं कह सकती हूँ जैसे कि स्त्रियों को कहा जा, जा कहा जाता है स्वयं सिद्धा, तो भाई स्वयं सिद्धा होना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन ये सारे काम अपने सिर पर नहीं लेना चाहिए। हमें काम को परिवार के बीच बांटना चाहिए। आपको क्या लगता है कि ये सारे काम मैं अकेले संभाल लेती हूँ? बिल्कुल नहीं, हमने काम को बांटा है। ऐसे ही आपके घर में परिवार में जितने लोग होते हैं वो काम बांटा जा बांटा जाना चाहिए। और यदि परिवार के लोग नहीं कर रहे हैं, कई बार ये प्रश्न आता है कि मुझे गार्डनिंग का शौक़ है, मेरे हस्बैंड सपोर्ट नहीं करते। कोई बात नहीं, आप गार्डनिंग कीजिए, आप घर के कामों में एक मेड रखिए। मैं मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोलती कि मैं बहुत बहुत ही महान हूँ और बहुत सारा काम कर लेती हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं। मुझे शौक़ है और मैं मेहनत भी करती हूँ, लेकिन जहाँ मुझे लगता है कि सपोर्ट की ज़रूरत है वहाँ मैं मेड से भी सपोर्ट लेती हूँ। मैं कभी-कभी सर्वेंट भी लगाती हूँ, जैसे कि छत पर मिट्टी चढ़ाना है या अभी गमले पुताई होने थे तो मैंने नहीं पोते वो, फिर मैंने एक दिन के लिए एक आदमी लगाया। लेकिन जो रोज़मर्रा की जो देखभाल है वो हम मिल के करते हैं। मॉर्निंग का रूटीन ये होता है <clears throat> कि बगीचे का पानी मेरे श्रीमान जी देते हैं। मैं फिर आपको बोलती हूँ कि अगर आपके यहाँ बच्चे श्रीमान जी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो आप, आप ना अपना रूटीन बना सकते हैं। और इस रूटीन बनाने को मैं दो भागों में बांटूंगी, एक आपका टेरेस और गार्डन गार्डन और एक नीचे का घर और किचन से संबंधित काम, घर की साफ सफाई सज्जा और किचन से संबंधित काम। और इन कामों को हम अलग-अलग फ्रेम में बांटेंगे। मैं ऐसा ही करती हूँ। कई बार जैसे मेरे हस्बैंड नहीं हैं तो तब मैं अकेले ही संभालती हूँ। अगर अकेले इतना बड़ा टेरेस और घर का भी सब संभालें तो कहीं ना कहीं कुछ छूटता है और ये एक्चुअली पॉसिबल होता नहीं है। तो आप अगर मेरी तरह नहीं है, अगर आपकी छत पे थोड़ा ही सा गार्डन है तब आप मैनेज कर पाएंगे। तो मैं किस तरह से करती हूँ कि मैं बहुत जल्दी तो नहीं उठती हूँ, पर यदि आपको बहुत सारे काम संभालना है तो आप जल्दी उठने की आदत डालें। छः बजे तो उठ ही जाना चाहिए। और उसके बाद जो मॉर्निंग के रूटीन होते हैं उसमें मैं आधे काम रात में ही निपटा लेती हूँ। जैसे कि किचन का प्लेटफॉर्म साफ़ करना, जो टोकरी में बर्तन है, बर्तन मांजने वाली मेड आती है लेकिन बर्तन जमाना है, और जो धुलने वाले कपड़े हैं वो मैं वॉशिंग मशीन में लगा देती हूँ छांट के एक बार के, क्योंकि हम एक साथ तो लगा नहीं सकते।
और मॉर्निंग को उठे, हमने ब्रश किया और वॉशिंग मशीन में सर्फ डाला और बटन ऑन कर दिया, तो वो तब तक काम शुरू हुआ जब तक हमने चाय बनाई और फ्रेश व्रेश हुए तो एक बार की वॉशिंग मशीन के कपड़े धुल गए। ऐसे हम एक साथ तीन चार काम करते हैं। ये हमारा किचन का है। चाय पी है हमने, तब तक कपड़े भी धुल गए, तो आप चाहें तो कपड़े ले जाके छत पे ले जाएं। मैं ऐसे ही करती हूँ, छत पर डाला और अब मैं छत पे पहुँच गई हूँ तो एक चक्कर मैं वहाँ लगा लूँगी। जो जो भी वहाँ छोटे मोटे काम होते हैं, यानी कि हर पत्ते को हम छू कर देखते हैं कहीं कोई कीड़ा तो नहीं हो रहा, या कि कभी पानी डालना हुआ, पानी उस समय उस समय पानी भी मैं डाल सकती हूँ, लेकिन पानी को लेके हमारे यहाँ बड़ा ये होता है। मेरे हस्बैंड कहते हैं तुम ज़्यादा पानी डाल देती हूँ, तो मैंने पानी डालना छोड़ ही रखा है कि भाई वो ही डालेंगे और उनको कब कितना किस पौधे में देना है, सुबह का पानी मैं नहीं। लेकिन गमले भरना, मिट्टी पलटना, सुखाना, उस मिट्टी को बनाना, उसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स डालना है, किसमें क्या बोना है, ये सब मेरा मेरे हिस्से में आता है, पानी मेरे हिस्से में नहीं है। तो मुझे जो भी काम करना है एक से डेढ़ घंटा मैं जो भी है वो मैं सुबह में कर लेती हूँ और फिर मैं नीचे आ जाती हूँ। और हाँ, अगर सब्जियाँ आपको जल्दी टिफ़िन विफिन बनाना, आपके कोई हस्बैंड वर्किंग है, ऑफिस जा रहे हैं, तो फिर आप निश्चित सब्जियाँ वगैरह रात में काट के रख लें और आते ही आप फिर एक एक साथ सबके यहाँ दो दो तीन तीन बर्नर होते हैं, एक पे दाल चढ़ा दें, चावल चढ़ा दें, सब्जी छोंक दें, आधे से पौन घंटे में खाना बन जाता है। और मेरे यहाँ तो मैं चपातियाँ मेड से सिकवाती हूँ, तो मैं फटाफट फटाफट सब्जियाँ बना के, अगर नाश्ता बनना हुआ तो नाश्ता बनाए, सब्जी बनाए और बस मेरा काम ख़त्म। अब जब मेड <laughs> आएगी तो दस साढ़े दस बजे तक सारा काम ये मेरा ख़त्म हो जाता है। फिर होते हैं दूसरे काम शुरू। मैं लिखती हूँ, मुझे लिखने का भी शौक़ है। और अब तो मैं जब वीडियो बनाती हूँ, दो चैनल हैं, तो दोनों चैनल के लिए यदि मैं एवरीडे एक वीडियो चाहिए तो फिर मेरे लिए वो एक्स्ट्रा काम हो जाता है। फिर मैं क्या करती हूँ कि फिर मैं छत पे आती हूँ और मैं कुछ कुछ रिकॉर्ड करके ले जाती हूँ। और घर के जहाँ तक वीडियो की बात है तो मैं बहुत जो दूसरे चैनल की, जो मेरा my creative footstep channel है जिस पे मैं ये वीडियो डाल रही हूँ, तो इस पे मैं बहुत मेहनत नहीं कर रही हूँ। जो मैं सुबह के काम करती हूँ एक्चुअली, जिस दिन जो नाश्ता बनाया वो मैं रिकॉर्ड कर लेती हूँ, या मैं कुछ कुछ डेकोरेशन करती हूँ। मान लीजिए बेडरूम ठीक किया या मैंने ड्राइंग रूम ठीक किया या कुछ कुछ थोड़ा बहुत सिला, तो मैं अलग से बहुत एफर्ट नहीं कर रही हूँ। अगर कुछ बहुत एफर्ट करना है तो सच में फिर दोपहर का जो टाइम है वो जो मैं रेस्ट करती हूँ वो वो है ना कैंसिल करना पड़ेगा और पूरा एक प्लान करना पड़ेगा। तो यदि यदि मैं चैनल भी चला रही हूँ, घर के काम भी कर रही हूँ, यदि आप लोग कोई चैनल नहीं चलाते तो घर के काम साढ़े दस, ग्यारह, बारह बजे तक बहुत अच्छे से निपट जाते हैं। दोपहर में रेस्ट करके आप दिन भर शाम को फ्री भी हैं, शाम का खाना फिर बनेगा। लेकिन यदि मेरी तरह आप भी यूट्यूब पर एक्टिव हैं तो फिर मैं दोपहर के समय रिकॉर्डिंग करती हूँ।
एक डायरी रखती हूँ, उसमें उसमें मैं ये नोट कर लेती हूँ कि अब मुझे किस किस विषय पर वीडियो बनाना है। और पता है विषय आप लोग ही देते हैं। जैसे कि आज का मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो ये जो इतनी सारी बातें कर रही हूँ मैनेजमेंट की, ये एक प्रश्न ही आया था कि अब मैनेजमेंट पर बहुत ज़रूरत है। तो मैं ना एक सीरीज़ बनाऊँगी, ये मैं डिमांड पर ही बनाऊँगी, लेकिन आज आ, सीरीज़ का ये पहला हिस्सा है और ये सिर्फ बातचीत का हिस्सा है। बाकी फिर मैं जो कर रही होंगी वो भी मैं रिकॉर्ड करके बताऊंगी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, आप इसको गौर से सुनेंगे तो आप अगर आगे की सीरीज़ नहीं भी देखेंगे, क्योंकि इसमें मेन मुद्दे मैं कवर कर रही हूँ। जैसे कि मैं सबसे पहले बोल रही हूँ कि आप मॉर्निंग को उठते हैं, आप कपड़े रात में ही वॉशिंग मशीन में लगा देते हैं, प्लेटफॉर्म रात में साफ़ कर दिया, बर्तन सब साफ़ कर दिए रात में ही, बाई आई है तो आपने जमा दिए हैं, अगर जूठे हैं तो उनको एक बार पानी से खंगाल के और एक टब में भर के आपने मजने वाली जगह पर रख दिया है। सुबह जब आप उठे तो आपको प्लेटफार्म खाली मिला है, आपने चाय बनाई, सब्जियां कटी रखी हैं। और मैं तो चाय पीकर छत पे जाती हूँ, आप चाहें तो चाय पीने के साथ भी छोंक सकते हैं यदि आपके यहाँ कोई ऑफिस जाने वाला है। मुझे पता है कि मेरा बताया हुए नुस्खे हर किसी पर एक्यूरेट नहीं बैठेंगे, लेकिन उसमें से कुछ चीज़ें आप अपने हिसाब से दाएं बाएं कर सकते हैं। मैं फिर आके ऊपर मेरे रूटीन में मैं छत पे आती हूँ, कुछ कटिंग ले जाती हूँ, घर में एक गुलदस्ता जैसा सजाती हूँ और डाइनिंग टेबल वगैरह साफ़ करती हूँ। बाई के आने से पहले पूरी डस्टिंग कर देती हूँ। मेरी जो मेड है वो झाड़ू पोछा करती है, डस्टिंग मेरे ही हिस्से में आती है। तो इतनी में बहुत कुछ काम हो जाता है। एक बार के कपड़े धुल गए, दोबारा लगा दिए। और अगर छत पर नहीं डालना है तो मेरा एक स्टैंड है बालकनी में, तो छोटे कपड़े तो मैं वहीं डाल देती हूँ। और इस बीच मैं दो तीन बार ऊपर जाती हूँ, जो किचन का कचरा निकलता है वो मैं, जो मैं किचन कंपोस्ट बनाती हूँ उसमें डालती हूँ। दो तीन बार जब जाते हैं तो इस बीच हम जो कपड़े सूख गए वो हम उठा के लाते हैं। कपड़े जो सूख के लाए हैं वो वो फोल्ड करके रखना होते हैं। और मेरे घर में तो देखिए मैं बताऊं, हम दोनों हैं, बिटिया है लेकिन वो मेरे साथ रहती नहीं है, वो इसी कॉलोनी में पास में रहती है, तो वो मेरे घर के काम का हिस्सा नहीं है। वो मेरा घर के नीचे पार्लर है और वो पार्लर संभालती है और ऊपर उसका बच्चा रहता है, तो उसका आना जाना रहता है, लेकिन मैं उसे काम में इन्वॉल्व नहीं कर सकती क्योंकि उसका काम आ, अपने पास, उसके पास बहुत सारा काम है। लेकिन यदि आपके घर में बच्चे हैं तो आप पौधों में पानी डालना, थोड़ा सा ये सोफ़े की गद्दियाँ ठीक करना या उनकी पढ़ाई की डेस्क ठीक करना, ये काम आप बांटें। कुछ काम हस्बैंड को बांटें। मेरे हस्बैंड करते हैं ये कि अगर जब तक वॉशिंग मशीन में कपड़े धुल गए तो वो ऊपर जा रहे हैं तो वो कपड़े ले जाके फैला देते हैं, या ऊपर से कपड़े आए हैं तो वो फोल्ड करके रख देते हैं, पौधों में वो पानी डाल देते हैं।
उसके बाद क्या लगाना क्या नहीं लगाना वो मैं देख लेती हूँ। कुल मिला के ये है कि आपको स्वयं सिद्धा होने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं कि हम झाड़ू पोछा भी कर लेते हैं, हम सारे काम कर लेते हैं, वो उसकी ज़रूरत नहीं है। यदि आप अपनी क्षमता से ज़्यादा काम करेंगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि आप बहुत थक जाएंगे और ना आप गार्डनिंग एंजॉय करेंगे ना घर सजाना। और एक बात कि जिस तरह आप यूट्यूब पर देखते हैं, या मैं ही, मैं ही कभी अपना बेडरूम दिखा रही हूँ, कभी डाइनिंग एरिया, कभी किचन, तो देखिए ये जिस दिन किचन जमाई उस दिन किचन की रिकॉर्डिंग कर ली। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि पूरा ही घर 24 घंटे पूरे 30 दिन या 360 दिन साल के सजा ही रहता है, ऐसा नहीं है। हम, हमने सजाना या सलीके से रहना हमारी लाइफ का हिस्सा है, लेकिन फिर भी हम ही जमाते हैं और हमसे ही वो बिगड़ता भी है। कई बार बहुत अस्त व्यस्त भी होता है। हाँ, उससे बचने के लिए मैं ये ट्रिक्स बता रही हूँ। जैसे कि हम उठे, सोफे पर बैठे हम उठे, गद्दी या कुशन हम तभी ठीक कर दें। बिस्तर से हम उठे सुबह, उठते के साथ ही हम कंबल लपेट दें, तकिया ठीक कर दें, पूरा बिस्तर न सही। और चलिए कि बिस्तर पर तब तक कोई और सो रहा है, बच्चे सो रहे हैं तो छोड़ देते हैं, हम अपना उठा लेते हैं। जो काम चलते फिरते, अखबार पड़ा है, कोई बुक्स पड़ी हैं, उल्टी सीधी कहीं चप्पल पड़ी हैं, ये हैबिट में आप डालेंगे तो शायद बच्चे भी सीखेंगे। हालांकि मुझे पता है कि बच्चे आजकल जो रहते हैं उनकी अपनी दुनिया होती है और उन्हें जो फॉलो करना है, जितना फॉलो करना है वो उतना ही करेंगे। लेकिन आप फिर भी अगर व्यवस्था बनाकर रखना चाहते हैं तो कुछ छोटी-छोटी टिप्स हैं। और जैसे कि हमारा फ्रिज है, फ्रिज में हम अदरक छील के रख सकते हैं, लहसुन छील के रख सकते हैं, भाजियाँ साफ़ करके रख सकते हैं। तो फ्रिज ऑर्गेनाइज करके रखेंगे, किचन ऑर्गेनाइज करके रखेंगे, ड्राइंग रूम लगभग ऑर्गेनाइज होगा, छत पे काम फ्रेम, फ्रेम टू फ्रेम बटा है कि इतने बजे ये करना है, इतने बजे वो करना है, या कोई एक चीज़ लेट होगी तो पूरा लेट भी हो जाएगा। और सबके हिस्से के काम बटे हैं। हम दोनों ही रहते हैं तो हमारे ऐसे भी बटे हैं, जैसे किचन का जो हमारा डस्टबिन होता है, कचरे वाला सुबह आता है, गा-, गाड़ी आती है कचरे की नगर निगम की, तो मुझे पता है वो मुझे नहीं रखना है, वो मेरे श्रीमान जी रखेंगे। और जो मेरे हिस्से के काम है, सुबह उठ के उन्हें चाय बनाना बिल्कुल पसंद नहीं, तो चाय मैं ही बनाऊंगी, चाय कुछ भी हो जाए। मुझे पता है कि मुझे चाय चढ़ाना है, उनको पता है कि उन्हें डस्टबिन नीचे रख के आना है, और उन्हें पता है कि वो पानी देंगे नहीं देंगे, मुझे चिंता ही नहीं है, वो मेरा काम नहीं है। और क्या बोना है ये उनको मतलब नहीं है, बल्कि वो मुझसे पूछते हैं कि नए पॉट में क्या बो दिया, तो क्या कहाँ लगाना है, अगर कोई बेलों में रस्सी बांधना है। कुल मिला के मेरे कहने का मकसद यही है कि काम को घर के जितने सदस्य हैं थोड़ा-थोड़ा काम बच्चों को भी। मेरे, मेरे पास बिटिया का बच्चा रहता है, तो ये मैं उसको भी सिखाती हूँ। उसके रूम को मैं नहीं जमाती, या मैं जब जमाती हूँ तो उसको साथ लगा लेती हूँ, तो वो अपनी स्टडी टेबल जमाता है, अपनी बुक रैक जमाता है, कई बार अपना पलंग का बेडशीट भी ठीक करता है। ऐसे ही करते करते वो सीख जाएगा। अब प्रश्न ये आता है कि अच्छा, बेडरूम को किस तरह जमाएं कि वो कम समय ले, या फ्रिज को किस तरह ऑर्गेनाइज करें कि वो हमारे लिए बहुत कन्वीनियंट हो, सोफ़े को किस तरह अरेंज करें, हम जो रोज़ फ्लावर डेकोरेशन कर रहे हैं उसमें कम समय कैसे लगे। इन विषयों को मैं अलग-अलग वीडियो में छोटे-छोटे टुकड़ों में पाँच-पाँच सात-सात मिनट की वीडियो बनाऊंगी और वो मैं इस तरह बोल कर नहीं, मैं जब कर रही होंगी तब मैं एक साथ बताऊंगी कि देखिए मेरी गैस पे ये चाय बन रही है, तीनों चूल्हे जल रहे हैं और मैं साथ में बर्तन भी जमा रही हूँ, जैसे कि मैंने पहले एक वीडियो में बताया, साथ में थोड़ा सा मैं ये भी कर रही हूँ। जो जो काम साथ में किए जा सकते हैं। आप जैसे कि गैस गैस जल रही है, आपकी सब्जी पक रही है, हम पाँच मिनट के लिए दो मिनट के लिए ढकते हैं सब्जी, उस बीच हम अदरक छील के रख सकते हैं। अदरक छील के अगर फ्रिज में हम ढक्कन में बंद करके रख देंगे, ढक्कन वाले डिब्बे में, तो हमें जब भी चाय बनानी होगी हमें छिला हुआ अदरक मिलेगा। ऐसे अदरक लहसुन तो रख ही देना चाहिए। इस बीच हमें मिर्च के डंठल तोड़ के रखना है, इस बीच सब्जी आई है तो उसे पानी में गला देना है। आजकल तो कोरोना के चक्कर में धोते ही हैं। तो बहुत आसान है, बहुत आसान है, बस एक आदत बनानी होगी। एक तो सबसे पहली बात यही कि टाइम से उठना है और आलस नहीं करना है, अपने हिस्से के काम खुद करना है। और जो मुझे पता है कि ऐसे क्वेश्चन आएंगे कि बच्चे सुनते नहीं हैं, श्रीमान जी सुनते नहीं हैं, तो ये ये आपके ही साथ नहीं हो रहा है, मेरे साथ भी होता है और इन चीज़ों को लेकर झगड़ा भी होता है। मेरी सफाई को लेकर बच्चे बहुत परेशान रहते हैं, क्योंकि कई बार मैं इधर की चीज़ उधर रख देती हूँ और वो मिलती नहीं है, बिटिया ही है जैसे, और वो आती है और फिर वो चीज़ मिलती नहीं है तो दिक्कत होती है। बच्चा भी मुझसे कहता है नानी मैं घर जा रहा हूँ और मेरे डेस्क पे जो भी सामान पड़ा है आप जमाना नहीं। तो ये सब तो ज़िंदगी का हिस्सा है, इन सब के बीच में से ही निकल के हमको जमाना है। हाँ, अगर हम जमा रहे हैं तो यह हमारे भी, हमारा भी फ़र्ज़ होता है कि हमने चीज़ कहाँ रखी है हमें याद रहना चाहिए। हालांकि मैं ख़ुद भी भूल जाती हूँ, लेकिन मैं फिर ढूंढ कर बताती हूँ। तो ये मत सोचिए कि मेरे यहाँ मेरे हस्बैंड बहुत, आपके मेरे हस्बैंड बहुत सपोर्ट करते हैं। ये बहुत प्रश्न आता है कि आपके हस्बैंड बहुत सपोर्ट करते हैं। ऐसा नहीं है, सबके यहाँ लगभग एक जैसी कहानी होती है। सपोर्ट भी करते हैं, मन होता है करते हैं, नहीं मन होता नहीं भी करते हैं। तो सब चीज़ों के साथ साथ रहते हुए ये करना पड़ता है। तो मुझे लगता है आज के वीडियो में हम इतना तो समझ ही गए होंगे कि कैसे मैनेज करें। अब जब मैं कर रही होंगी तो एक एक चीज़ मैं फिर से बताऊंगी और मिलती हूँ नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।